हेलो व्हाट्सअप स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका RV Classes YouTube चैनल में। I hope कि आप लोग बहुत ही बढ़िया होंगे और आपके जो है एग्ज़ाम की तैयारी अभी अच्छी चल रही होंगी। दोस्तों आज हम लोग डिस्क्राइब करेंगे इस वीडियो में आपके Social Science की top two most important long answer type question के बारे में, जो कि आपके board exam में पूछा जाने वाला है 2021 के। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको इन क्वेश्चनों का आंसर रट्टा मारने को नहीं कहूँगा, ठीक है, ना ही मैं किताब से छापकर आपको पढ़ाऊंगा। यहाँ पर मैं आपको कुछ टेक्निकल बताऊंगा जिसके जरिए आप एक मिनट के अंदर इस क्वेश्चन का आंसर याद कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं कोई आपको जादू नहीं बताऊंगा, बस आपको एक टेक्निक, एक टेक्निक बताऊंगा याद करने की, ठीक है, समझने की टेक्निक बताऊंगा जिसके जरिए आप इसे याद कर सकते हैं। देखिए जो आपका पहला क्वेश्चन दिया गया वो लिखा है जल दुर्लभता क्या है, इसके मुख्य कारण क्या है। जल, मतलब यहाँ पर आपका अगला जो क्वेश्चन है अथवा, यानी कि यहाँ पर आपको जो ये क्वेश्चन है अथवा लगाकर भी पूछा जा सकता है दूसरे तरीके से। कैसे लिखा जल दुर्लभता क्या है, इसके तीन मुख्य कारण बताइए। तो भैया जो कारण पूछ रहा है, मतलब यहाँ पर इसमें कह दे रहा है डायरेक्टली कि तीन ही कारण बताइए, और पहले में हमें क्या बताया जा रहा है, इसमें हमें केवल और केवल कारण पूछा जा रहा है, ठीक है। तो आए मतलब कुछ भी आए जैसा भी आए हमें एक ही आंसर लिखना है। क्या लिखना है, सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि जो है जल दुर्लभता क्या है। देखिए जब जल की कमी हो जाती है और जल के लिए हम इधर उधर भटकने लगते हैं, ठीक है, जल की जब कमी यानी कि जल का जब शॉर्टेज हो जाता है तो उसी को हम जल दुर्लभता कहते हैं। बट यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कैसे, चलिए वो भी देख लेते हैं। मतलब समझने के लिए यहाँ पर आप ये समझ जाइए कि जो है जल दुर्लभता क्या है, तो यही है कि जल की कमी हो जाना जल दुर्लभता कहलाता है, ठीक है। अब ये क्यों आता है, इसके कारण क्या है, तो देखो ज़्यादा से ज़्यादा सिंचाई में पानी बर्बाद होता है, मतलब फसलों को उगाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा सिंचाई करते हैं, जिससे भूमि के अंदर जो जल होता है उसका स्तर जो है वो और नीचे होता जाता है। तो इसी कारण जो हमारे नल और कुएं जो क्या होते हैं वो सूख जाते हैं, इसी को हम लोग जल, सॉरी जल दुर्लभता कहते हैं। इसको लिखेंगे कैसे वो भी चलो यहाँ पर हम, हम लोग जान लेते हैं, ठीक है। जल के विशाल भंडार तथा नवीनीकरण गुणों के होते हुए भी यदि जल की कमी महसूस की जाए तो उसे जल दुर्लभता कहते हैं, ठीक है। मैंने पहले बताया जब मतलब इतना साधन, यानी कि यहाँ पर आप सोच सकते हैं, ठीक है, कि पृथ्वी पर जो है आपको 75% यानी आपको 75% जल मिलता है, बाकी 25% में आपको यहाँ पर भूमि मिलती है, बट फिर भी यहाँ पर जल की कमी हो जाती है, तो मतलब यहाँ पर इसे जल दुर्लभता कहते हैं। जैसे और आगे पढ़ते हैं, देखिए विभिन्न क्षेत्रों में जल की कमी या दुर्लभता, ठीक है, के लिए निम्न कारण उत्तरदायी होते हैं, ठीक है। विभिन्न क्षेत्रों में, जैसे कि किसी किसी क्षेत्रों में किसी कारण से जल की जो है कमी हो जाती है, किसी क्षेत्रों में किसी कारण, मतलब बहुत सारे कारण हैं। चलिए उसके उन सारे कारणों के बारे में एक एक कारण को हम लोग यहाँ पर डिस्क्राइब करते हैं। पहला जो कारण है आपका वो है जनसंख्या वृद्धि, ठीक है। जनसंख्या वृद्धि के कारण भी जल की कमी होती है। कैसे, अब बताओ, है ना। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि जनसंख्या वृद्धि से ज़्यादा, मतलब जनसंख्या को ज़्यादा, मतलब ज़्यादा जनसंख्या हो जाती है तो पानी ज़्यादा पीते हैं, ठीक है, तो ऐसा नहीं है। चलिए उसको आ, कैसे समझेंगे। जल अधिक जनसंख्या के घरेलू उपयोग में ही नहीं बल्कि अधिक अनाज उगाने के लिए भी चाहिए।
अतः अनाज का उत्पादन बढ़ाने के लिए जल संस्थानों का उपयोग किया जाता है। ठीक है, देखिए इसका मतलब, इसका कहने का मतलब यही है कि जब ज़्यादा जनसंख्या हो जाएगी तो हमें ज़्यादा अनाज की आवश्यकता होगी, और हमें ज़्यादा अनाज की आवश्यकता आ, मतलब आवश्यकता यानी कि अनाज की उत्पादन क्षमता को बढ़ाने के लिए हम लोग सिंचाई करते हैं अनाजों में, है ना, नलकूपों और नहरों के माध्यम से, तो वहाँ पर जल का खनन होता है। ठीक है, तो वहीं से जल की कमी होना स्टार्ट हो जाती है। तो इसी कारण है कि जनसंख्या वृद्धि पर हमारा जो है वो जल दुर्लभता की ओर जा रहा है। ठीक है, अगला जो कारण है वो है जल का असमान वितरण। ठीक है, कहीं कहीं असमान यानी कि कहीं कहीं जल का वितरण बहुत ही रॉन्ग तरीके से करा गया, जैसे कहीं ज़्यादा हो गया कहीं कम हो गया, है ना। तो उसी को हम यहाँ पर लिखेंगे। भारत में बहुत से क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ सूखा पड़ता है, जैसे कि राजस्थान वगैरह, वर्षा बहुत कम होती है। ऐसे क्षेत्रों में जल की दुर्लभता तथा जल की कमी पाई जाती है। तो ये तो सिंपल सी बात है। ठीक है, तो ऐसे क्षेत्रों में जल की दुर्लभता और जल की कमी तो पाई ही पाई जाएगी। फिर आगे लिखा गया है, अर्थात रेगिस्तान जैसे क्षेत्रों में जल की दुर्लभता या जल की कमी पाई जाती है। तो ये तो सिंपल है एकदम से, इसको आप एकदम से लिख सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अगला जो आपका हेडिंग है वो है निजी कुएँ एवं नलकूप। देखिए निजी कुएँ और नलकूप का मतलब ये हुआ कि आप स्वयं अपना निजी, मतलब किसान जो है वो जब निजी कुएँ और नलकूप बनवाते हैं तो उनको अपना निजी नलकूप बोलते हैं। ठीक है, निजी कुएँ और नलकूप बोलते हैं। जैसे इसमें लिखा बहुत से किसान अपने खेतों में निजी कुआँ या नलकूप लगवाकर अपने खेतों की सिंचाई के लिए प्रयोग करते हैं। इसके प्रयोग या ऐसा करने से लगातार भूजल का स्तर नीचे गिरता जा रहा है। जल दुर्लभता का यह भी एक कारण है। देखिए ऐसा क्या मतलब कैसे हो सकता है, जब मतलब ज़्यादा सिंचाई करेंगे खेतों में तो वहाँ पर जल नीचे से जब ऊपर लाएँगे तो हमारा का मतलब यहाँ पर देखिए इसका मतलब समझिए, जल का स्तर क्या होता है, भूमि जल का स्तर नीचे जाता है, तो वहाँ से हमें जल की दुर्लभता देखने को मिलती है। अगला जो कारण है आपका आ, मतलब आ, जो है वो सबसे लास्ट वाला कारण यहाँ पर आप देख सकते हैं, लिखा हुआ औद्योगिकीकरण। ठीक है, स्वतंत्रता के बाद हुए औद्योगिकीकरण के कारण भारत में अलवणीय जल संसाधनों पर दबाव बढ़ गया है। उद्योगों को ऊर्जा की आवश्यकता होती है जिसकी पूर्ति जल विद्युत से करी जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर रटने की यहाँ पर बात कुछ भी नहीं है, बस आप इसको समझ लीजिए कि जल की कमी को ही जल दुर्लभता कहते हैं। वैसे तो आप इसको ऑटोमेटिक अपने मन से भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो फिलहाल दोस्तों उम्मीद है कि आपको यह क्वेश्चन समझ में आया होगा, है ना। तो अगर दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ और है, अगर यह क्वेश्चन आपके board exam में आता है तो कितने नंबर का आएगा ये आप सोच भी नहीं सकते। ठीक है, छः नंबर का। ठीक है, कितना का है, छः नंबर का आएगा टोटली। आपको डेढ़ पेज लिखना है, यहाँ पर मैंने में तो डेढ़ आया, बट अगर आप वहाँ पे लिखेंगे तो कम से कम दो प्लस लिखना। ठीक है, दो पेज से प्लस लिखेंगे तब आपको यहाँ पर सिक्स नंबर दे दिए जाएंगे। जो आपका अगला क्वेश्चन है उसको भी पढ़ते हैं। तो गांधी जी की नमक यात्रा का वर्णन करो। दोस्तों यह क्वेश्चन आपके 2016, 2019, 2020 board exam में पूछा जा चुका है, तो यहाँ से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि यह जो क्वेश्चन है वो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए।
अगला देखिए यहाँ पर या फिर कह सकता है कि नमक सत्याग्रह क्यों प्रारंभ किया गया था, ठीक है। आपको इन दोनों में से दोनों का क्वेश्चन का आंसर लिखना है, ठीक है। तो दोनों का क्वेश्चन का आंसर एक ही है, चाहे आप महात्मा गांधी जी की नमक यात्रा कह लो या फिर सत्याग्रह कह लो, या फिर इसकी इनकी जो है दांडी मार्च यात्रा कह लो, या फिर दांडी सत्याग्रह कह लो, ठीक है। इनका बहुत सारा नाम है तो आप यहाँ पर कंफ्यूज मत होना, ठीक है। देखिए यहाँ पर लिखा क्या गया है, 31 जनवरी 1930 को गांधी जी ने वायसराय इरविन को एक पत्र लिखा। देखिए इसको अभी तो मैं किताबी भाषा बता रहा हूँ, बट इसका एक आपको मैं बताऊंगा अपना, ठीक है, एक टेक्निकल जो है टेक्निकल टाइप बताऊंगा जिसके जरिए आप इसे रट्टा नहीं बल्कि एक बार पढ़ेंगे तो इसे आपको आ जाएगा, ठीक है। इस पत्र में उन्होंने 11 मांगों का उल्लेख किया। इन मांगों के जरिए वह समाज के सभी वर्गों को जोड़ना चाहते थे। इनमें से, ठीक है, इनमें सबसे महत्वपूर्ण मांग नमक पर कर को खत्म करना करने के बारे में था। देखिए इसमें क्या हुआ, गांधी जी की जो नमक यात्रा थी वो मतलब नमक पर अंग्रेजों ने कर लगा दिया था, ठीक है। तो उसी कर को समाप्त करने के लिए नमक पर की यात्रा स्टार्ट करी गई थी। आगे यहाँ पर क्या लिखा गया है देखिए, आगे है इस यात्रा को, यानी इस यात्रा को एक अन्य नाम से भी जाना जाता है जिसे कहते हैं दांडी यात्रा या दांडी मार्च यात्रा या दांडी सत्याग्रह के नाम से भी इसे जाना जाता है। देखिए अब ये तो हो गया आपका, ठीक है, बुक से, किससे हो गया आपका, ये बुक से हो गया, ठीक। अब हम लोग क्या करेंगे, टेक्निकल चीज़ें से सीखेंगे, ठीक है, टेक्निक के दौर पर, यानी टेक्निक की सहायता से इसको कैसे याद करेंगे, एकदम से मतलब आसान भाषा में, ठीक है, समझाऊंगा। चलिए उसको समझ लेते हैं कि कैसे आप जो बिल्कुल आसान में, आप केवल यहाँ पर पाँच मिनट दे दीजिए, उसके बाद इस क्वेश्चन का आंसर आप दस मिनट के अंदर लिख कर चले आएंगे। दस मिनट आप देंगे तो यहाँ पर आपको छः नंबर मिल जाएगा बहुत ही आसानी से।
सो स्टूडेंट्स यहाँ पर हम लोग इस क्वेश्चन को जो है विकीपीडिया से पढ़ेंगे, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त इसमें लिखा गया है। सबसे पहले लिखा है दांडी मार्च, जिसे नमक मार्च और दांडी सत्याग्रह के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है। यहाँ पर जो सन 1930 महात्मा गांधी के द्वारा अंग्रेज सरकार के नमक के ऊपर लगाने के कानून के विरुद्ध किया गया सविनय कानून भंग कार्यक्रम था, ठीक है। यह ऐतिहासिक सत्याग्रह कार्यक्रम जिसमें गांधी जी समेत 78 लोगों ने अहमदाबाद साबरमती आश्रम से समुद्र तटीय गांव दांडी तक पैदल यात्रा 390 किलोमीटर था दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर 390 किलोमीटर पैदल चलना एक मतलब ये अपने आप में बहुत ही बड़ी बात हो गई, किया गया। और 6 अप्रैल 1930 को नमक यात्रा हाथ नमक हाथ में लेकर नमक विरोधी कानून को भंग किया गया। भारत में अंग्रेजों के शासनकाल के समय नमक उत्पादन और विक्रय के रूप मतलब के ऊपर बड़ी मात्रा में कर लगा दिया गया था और नमक जीवन के लिए जरूरी चीज़ होने के कारण भारतीयों को इस कानून से मुक्त करने और अपने अधिकार दिलवाने हेतु ये सविनय अवज्ञा का कार्यक्रम आयोजित किया गया था। कानून भंग करने के बाद सत्याग्रहियों ने अंग्रेजी की अंग्रेजों की लाठियां खाई थी, परंतु पीछे नहीं मुड़े थे। 1930 को गांधी जी ने अपने आंदोलन का अपने आंदोलन का को चालू किया। इस आंदोलन में गांधी मतलब लोगों ने गांधी जी के साथ पैदल यात्रा की और जो कानून नमक पर लगाया गया था उसका विरोध किया। इस आंदोलन में कई नेताओं को गिरफ्तार किया गया, जैसे राजगोपालाचारी, पंडित नेहरू आदि। यह आंदोलन पूरे एक साल तक चला और 1931 को गांधी इरविन के बीच हुए समझौते से खत्म हो गया। इसी आंदोलन से सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई थी। इस आंदोलन में संपूर्ण देश में अंग्रेजों के खिलाफ व्यापक संघर्ष को जन्म दिया गया था। गांधी के साथ रस, अ, क्या लिखा है, सरोजिनी नायडू ने नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किया था। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद है कि आपको यह चीज़ समझ में आई होगी। अगर आपको यह नहीं तो आप अपने आप खुद ही पढ़ सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें जो बताया गया वो एकदम से शॉर्टकट में बताया गया। ठीक है, फिलहाल अगर आप इसे लिखेंगे तो कम से कम 2-3 पेज में तो जाएगा ही जाएगा, तो आप इसे यहाँ पर याद कर लेना। ठीक, ये, अ, जो है यात्रा कितने दिन तक चली थी, एक साल तक चली थी और कितनी, अ, दूरी की थी, 390 किलोमीटर की थी। तो यहाँ पर आप जो है इन सारी चीज़ों को याद कर लेना। ठीक है, तो यहाँ पर जो भी आपको मेन मेन थी वो आप यहाँ पर याद कर लेंगे। बाकी यहाँ पर 6 अप्रैल 1900 यहाँ पर चालू गई थी इसकी यात्रा। ठीक है, 6 अप्रैल 1930 को हाथ में नमक लेकर इसका विरोध किया गया था। ठीक, बाकी दोस्तों इसी, अ, इसी जो है, अ, मतलब आंदोलन से सविनय अवज्ञा आंदोलन भी जो है वो स्टार्ट किया गया था। ठीक है, शुरुआत हुई थी सविनय, अ, अवज्ञा आंदोलन की। ठीक है, तो फिलहाल दोस्तों उम्मीद है कि आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को जरूर दबाएं। चलो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गाइस आप अपना ख्याल रखना और अपना रिवीजन करते रहना।